कि तो इस वीडियो के अंदर हम spermatogenesis के देखने लगे हैं। अगर आपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम एम्ब्रियोलॉजी देखी तो आपको याद होगा कि जब टू लेयर बनती है हमारे पास एपीब्लास्ट और हाइपोब्लास्ट, ठीक है। इस तरह से सिंप्लीफिकेशन के अंदर मैं इस तरह से बता रही हूँ कि एक लेयर और ये दूसरी लेयर हमारे पास बनी थी। ऊपर वाली जो थी इसको हम बोलते थे एमनियोटिक कैविटी और नीचे वाले को हम बोलते थे यॉक सैक, ठीक है, जो कैविटी हमारे पास बनती है। अब ये जो हमारे पास एपीब्लास्ट है ना, असल में होता क्या है, एपीब्लास्ट के अंदर हमारे पास बनते हैं primordial germ cells, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास primordial germ cells इस तरह से बनते हैं सेकेंड वीक ऑफ डेवलपमेंट के अंदर, ठीक है। सेकेंड वीक ऑफ डेवलपमेंट के अंदर हमारे पास primordial germ cells बनते हैं। उसके बाद जब हो जाता है फोर्थ वीक के अंदर, ये primordial germ cell primitive streak के थ्रू मूव करते हैं हमारे पास यॉक सैक के अंदर, ठीक है। पहले होते हैं एपीब्लास्ट के अंदर, सेकेंड वीक ऑफ डेवलपमेंट के अंदर ये बनते हैं और उसके बाद वो मूव करते हैं हमारे पास यॉक सैक के अंदर फोर्थ वीक ऑफ डेवलपमेंट के अंदर। फिर उसके बाद फिफ्थ वीक ऑफ डेवलपमेंट के अंदर, क्योंकि तब तक जो है जेनिटल रिज सेल्स पर एक्ट करके ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन ने उसे testes के अंदर कन्वर्ट कर दिया होता है, तो यहाँ से फिर फिफ्थ वीक के अंदर अपने मेल गोनेड यानी कि testes के अंदर ये मूव कर जाते हैं, ठीक है। एक्चुअली जो मैंने अभी बोला है कि ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन, ठीक है, ये ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन ये सोर्स होता है फीटस के अंदर Testosteron प्रोड्यूस करने का, ठीक है। तो पहले ये ये हार्मोन क्या करता है, ये हार्मोन एक्ट करता है हमारे पास जेनिटल रिज सेल्स पर। जेनिटल रिज सेल्स दोनों के अंदर होते हैं, मेल और फीमेल फीटस दोनों के अंदर होते हैं। तो अगर इस पर ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन जब एक्ट करता है तो जेनिटल रिज सेल्स को इस तरह के सेल्स के अंदर कन्वर्ट करा देता है कि वो Testosteron रिलीज़ करें, ठीक है। उसके बाद फिर ये Testosteron जब जेनिटल रिज सेल्स पर एक्ट करता है तो इसको कन्वर्ट करा देता है मेल गोनेड्स के अंदर, जो कि है हमारे पास testes. तो इस तरह से testes बन जाती हैं। तो जब testes बन जाती है, ये वाला प्रोसेस भी साथ साथ चल रहा होता है, तो फिफ्थ वीक ऑफ डेवलपमेंट के अंदर ये जो primordial germ cells हमारे पास बने थे ये testes के अंदर मूव कर जाते हैं। Testes के अंदर ये फिर इसी फॉर्म के अंदर रुक जाते हैं। फीमेल के अंदर हमने ये देखा था कि वहाँ पर जो है इस फॉर्म के अंदर ख़त्म नहीं होती primordial germ cells नहीं, बल्कि वो आगे भी कंटिन्यूस हो रहे होते हैं। लेकिन मेल के अंदर ये सारे जो पूरी spermatogenesis के सारे प्रोसेसेस जो हैं वो puberty पर स्टार्ट होते हैं। तो देखिए ये बर्थ बर्थ के टाइम पर क्या था हमारे पास primordial germ cells, और वही testes के अंदर ही एंटर होते हैं। जब एंटर होते हैं तो हम उसको बोलते हैं स्पर्मेटोगोनिया, इस सिंगल को हम बोलते हैं स्पर्मेटोगोनियम, ठीक है। ये स्पर्मेटोगोनियम के अंदर इसी के फॉर्म के अंदर और इधर इस इसी फॉर्म के अंदर रहते हैं अनटिल puberty. जब puberty आती है तो फिर क्या होता है, ये जो मैंने आपको पहले प्रोसेस दिखाया कि puberty पर किस तरह से अमिगडाला में वो वो चीज़ें मैंने इसलिए पहले बताई हैं ताकि आपको hormones का पहले से अंदाज़ा हो और फिर spermatogenesis हमें समझ आ जाए, ठीक है। तो वहाँ पे हमने क्या देखा था कि हमारे पास Testosteron रिलीज़ हुआ था। वो Testosteron क्या करता है, हमारे पास primordial germ cells पर एक्ट करता है। जब वो primordial germ cells पर एक्ट करता है तो यहाँ पे वो उसकी प्रोलीफ्रेशन कराते हैं, इनके पहले नंबर्स इंक्रीज़ होते हैं, ठीक है।
ये यानी कि इन पर एक्ट करता है और इसके नंबर्स इंक्रीज़ होते हैं। इसके बाद हमारे पास ग्रोथ हार्मोन तो वैसे ही एंटीरियर पिट्यूटरी से रिलीज़ हो रहा होता है। वो ग्रोथ हार्मोन क्योंकि puberty पर अपनी पीक पर होता है, ज़्यादा अमाउंट में होता है, तो ग्रोथ हार्मोन इस पर एक्ट करता है और यहाँ पे मज़ीद माइटोटिक डिवीजन्स करा के इसको मज़ीद बढ़ाता है और किस तरह से यहाँ पे न्यूट्रिशन वगैरह बैकग्राउंड मेटाबॉलिक फंक्शन परफॉर्म करा रहा होता है, यानी कि जो इसका काम होता है ये प्रोटीन के सिंथेसिस को बढ़ा रहा होता है ताकि इसको ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन मिल सके, अमाइनो एसिड्स प्रोवाइड करा होता है। तो ये ग्रोथ हार्मोन इस तरह से यहाँ पे काम करता है। ये साथ साथ मैं आपको हार्मोनल रेगुलेशन भी करा रही हूँ, spermatogenesis भी हमारी साथ साथ होती जा रही है और साथ में हार्मोनल रेगुलेशन भी हो रही है। तो क्या पहले क्या puberty पर Testosteron रिलीज़ होता है हमारे पास, जो कि मैंने आपको दिखाया था वहाँ पे इंटरस्टिशियल सेल्स ऑफ लीडिंग से क्रिएट करते हैं, तो इस पर एक्ट करता है, इसकी प्रोलिफरेशन कराता है स्पर्मेटोगोनिया। उसके बाद क्या होता है, ग्रोथ हार्मोन मज़ीद एक्ट करता है, इसकी मज़ीद प्रोलिफरेशन कराता है, इसके साइज़ को बढ़ाता है। इसका साइज़ जब बढ़ जाता है उसके बाद क्या होता है हमारे पास, जब साइज़ बढ़ जाता है तो उसको हम बोलते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। फिर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स के अंदर, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के अंदर मियोटिक वन होती है, यानी कि यहाँ पे हमारे पास दोनों चीज़ें होनी है। spermatogenesis के अंदर पहले माइटोसिस होनी है, ठीक है, नंबर हमने बढ़ाने हैं, और उसके बाद फिर क्या होनी है, meiosis होनी है। तो पहले मियोटिक वन डिवीजन होगी तो ये दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स के अंदर डिवाइड हो जाएगा, लेकिन इसका क्रोमोसोम के नंबर जो हैं यहाँ पे क्रोमोसोम के नंबर जो है हाफ हो जाते हैं। उसके बाद मियोटिक डिवीजन टू जो होती है, मियोटिक टाइप टू जो होती है, ये बिल्कुल meiosis की तरह होती है और बस इसके अंदर नंबर डिवाइड होते हैं और क्रोमोसोम के नंबर हाफ नहीं होते। तो जब सेकेंड डिवीजन होती है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से हमारे पास बन जाते हैं स्पर्मेटिड्स, ठीक है, स्पर्मेटिड्स बन जाते हैं। अब स्पर्मेटिड जो हैं यहाँ पे हमारी spermatogenesis कंप्लीट नहीं होती, बल्कि इसकी डिफ्रेंसिएशन हमने करानी होती है और इसको इस फॉर्म के अंदर लाना होता है जो मैचुरेशन मैंने आपको बताई थी कि एपिडिडमस के अंदर होती है, ठीक है। ये स्पर्मेटिड्स तक हमारे पास सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर बनते हैं, यहाँ तक बनते हैं। उसके बाद एपिडिडमस के अंदर इनकी क्या होनी होती है, मैचुरेशन होनी होती है। और इस मैचुरेशन के अंदर एक तो पॉइंट मैंने बता दिया था कि डाइजेस्टिव एंजाइम डिफरेंट सिक्रीट होते हैं हमारे पास सर्टोली सेल्स है जो कि इनकी शेपिंग कराते हैं और इस तरह से करवाते हैं। इसके अलावा कुछ हार्मोन्स, हार्मोन रेगुलेशन भी हम साथ साथ करें तो वो भी मैं आपको बता रही हूँ कि एफ एस एच इस पर एक्ट करता है, ठीक है, एफ एस एच इस पर एक्ट करता है और वो भी जो है इसकी स्पर्मियो, इसको हम बोलते हैं स्पर्मिएशन, ठीक है। स्पर्मेटिड से मैच्योर स्पर्म की कन्वर्जन, मैच्योर स्पर्म या जिसे हम उसको spermatozoa बोलते हैं, इस इस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पर्मिएशन, ठीक है। spermatogenesis ये पूरा प्रोसेस है और उसके ये वाले पार्ट जिसमें स्पर्मेटिड कन्वर्ट होते हैं spermatozoa मैच्योर स्पर्म्स के अंदर, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं स्पर्मिएशन। तो इसके अंदर कौन कौन से हार्मोन हमारे यूज़ होते हैं, एक तो एफ एस एच यहाँ पर यूज़ होता है, वो स्पर्मिएशन कराते हैं। इसके अलावा एस्ट्रोजन जो हमने यहाँ पर प्रोड्यूस कराया था कि सर्टोली सेल पर एफ एस एच एक्ट करता है और Testosteron को कन्वर्ट करा देता है एस्ट्रोजन के अंदर। तो एस्ट्रोजन मैंने आपको पहले भी बताया था पिछली वीडियो के अंदर, तो यहाँ पे मैचुरेशन के अंदर हमारे पास इन्वॉल्व होगा। तो ये हमारे पास जो है इस तरह से बन जाता है स्पर्म। तो स्पर्म की ज़रा हम करेक्टरिस्टिक देख लेते हैं कि किस तरह की होती हैं। तो मैं आपको इसकी डायग्राम दिखाती हूँ। तो उसको देखने से पहले अब ये बात याद रखें, इसकी डे डे बहुत इंपॉर्टेंट है कि कितने डेज़ रखते हैं। सेवेंटी फोर डेज़ के अंदर spermatogenesis जो है हमारे पास कंप्लीट हो जाती है। और जो स्पर्मिएशन होती है ना, इसको तकरीबन दस दिन लगते हैं, नहीं बल्कि दस नहीं ट्वेंटी वन डेज़ इसको लगते हैं, ठीक है। इक्कीस दिन तक ये होता है पूरा प्रोसेस। तो टोटल जो है सेवेंटी फोर डेज़ और उसमें से ट्वेंटी वन डेज़ जो हैं हमारे स्पर्मिएशन के अंदर यूज़ होते हैं। अच्छा, उसके बाद हमने देखना है अपने इसको, यहाँ पे हमें मैच्योर स्पर्म नज़र आ रहा है। मैच्योर स्पर्म के अंदर मेन क्या होता है, हेड होता है और हमारे पास टेल होता है जिसको हम फ्लैजेलम भी बोलते हैं। तो ये इसके दो मेन कंपोनेंट होते हैं। हेड के अंदर हमारे पास क्या होता है, इसके अंदर दरमियान के अंदर कंडेंस्ड न्यूक्लियस होता है, उसके आउटर पे हमारे पास थिन लेयर ऑफ साइटोप्लाज्म होती है। इसके अलावा इसका मोस्ट प्रोमिनेंट फीचर जो है ना इसके ऊपर, जिसको हम एक्रोसोम या क्राउन बोलते हैं, ठीक है, एक्रोसोम जो है इस इसके ऊपर होता है। एंटीरियर टू थर्ड जो होता है ना, आ, मतलब जो इसका हेड होता है उसका एंटीरियर टू थर्ड कन्वर्ट हो जाता है एक्रोसोम के अंदर, और कौन बनाता है इसको, गोल्जी अपरेटस बनाता है, ठीक है, through Golgi Golgi apparatus anterior two third of acrosome, anterior two third of head जो है एक्रोसोम बना देता है। अब एक्रोसोम की इंपॉर्टेंस मैं इसको क्यों कह रही हूँ कि इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर दो बहुत इंपॉर्टेंट एंजाइम होते हैं। एक इसके ये सक्रिएट कराता है हाइलुरोनिडेज और दूसरा प्रोटियोलिटिक एंजाइम। ये बात हमें तब समझ आएगी जब हम फर्टिलाइजेशन को कंसीडर करेंगे। फर्टिलाइजेशन, चलिए मैं पहले आपको ये बात बता देती हूँ किस तरह से फर्टिलाइजेशन होती है, तो इस बात को हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए जी, कैसे होता है, यहाँ पे दरमियान में एक एग होता है, पता है ओवम जिसको हम बोलते हैं, और अगर हमने आपने देखा हो एफ एस सी का नॉलेज अगर आपको याद हो, तो उसके साइड्स पे हम क्या कहते थे, जोना पेलुसीडा होता है, जो कि एक्चुअली हमारे पास ग्लाइकोप्रोटीन्स होती हैं, ठीक है। ये उसके साइड पे क्या था, जोना पेलुसीडा, इसको हम मैं कर लेते हैं, जोना पेलुसीडा था, ठीक है। दरमियान में क्या हमारे पास ओवम है, और इस ओवम के आउटर पे हमारे पास क्या होता है, ग्रेनुलोजा सेल जो है ना, उन ये ग्रेनुलोजा सेल्स होते हैं सारे, उसकी एक कवरिंग होती है पूरी, ये पूरे ग्रेनुलोजा सेल्स हैं। इस सारे ग्रेनुलोजा सेल्स पूरा आपने इसे फिल करना है। पूरे ग्रेनुलोजा सेल्स को हम क्या कहते हैं, कोरोना रेडिएटा, ठीक है, कोरोना नाम आ गया यहाँ पे भी। तो यहाँ पे क्या है, कोरोना रेडिएटा होता है। तो पूरे ग्रेनुलोजा सेल्स की एक लेयर होती है, ग्रेनुलोजा सेल्स होते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली अगर स्पर्म ने आना है, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन करनी है, तो इसको इन सब चीज़ों को जो है वो आ, मतलब इस इन सब चीज़ों से पास होना होगा। तो यहाँ पे क्या होता है, जब इसके अंदर एंटर होता है तो एक्रोसोम ने पहले इसको जो है इसको क्रॉस करना होता है, तो ये सेल्स को इसने ईट करना होता है, इसको जब वो पेनिट्रेट करेगा तभी वो यहाँ तक पहुँच सकता है। तो पहले यहाँ पे क्या सेक्रीट करता है, प्रोटियोलिटिक एंजाइम्स, ठीक है, प्रोटियोलिटिक एंजाइम्स को सिक्रीट करते हैं, और प्रोटियोलिटिक एंजाइम्स यहाँ पे क्या करते हैं, इन सेल्स को ईट करते हैं इसको, और फिर यहाँ से ये यहाँ तक पहुँच जाता है। फिर जब वो यहाँ तक पहुँचता है तो यहाँ पे जाके वो हाइलुरोनिडेज एंजाइम सेक्रीट करते हैं। हाइलुरोनिडेज मैंने आपको बताया था कि जो है ग्लाइकोप्रोटीन के बने होते हैं ना, ये जो हमारे पास जोना पेलुसीडा है, ये जोना पेलुसीडा की यहाँ पे फिर हाइलुरोनिडेज एंजाइम से इसको भी पेनिट्रेट करता है, यहाँ पे जाके ये एग को फर्टिलाइज कर देते हैं। अब अगर हम इस बात को डिस्कस कर रहे हैं तो यहाँ पे हम एक और बात को भी डिस्कस कर लेते हैं, वो क्या है कि सिर्फ एक ही स्पर्म क्यों फर्टिलाइज़ कर सकता है एग को, मतलब कि अच्छा नहीं फर्टिलाइज तो एक ही कर सकता है, लेकिन बाकी सारे एंटर क्यों नहीं हो सकते, यहाँ तक रीच क्यों नहीं कर सकते। तो इसका रीज़न हमारे पास ये है कि जैसे ही ये स्पर्म इसको इसको पाइट्स करता है, इसको पेनिट्रेट करता है हमारे पास जोना पेलुसीडा को, तो फ़ौरन ही यहाँ पे जो कैल्शियम आइंस होते हैं वो इस मेम्ब्रेन को क्रॉस करके इन साइड जो हैं वो मूव कर जाते हैं, ठीक है। जैसे ही ये जोना पेलुसीडा को यूँ पेनिट्रेट करता है स्पर्म, यहाँ तक रीच करने वाला होता है, तो यहाँ पे कैल्शियम आयन जो है इन साइड मूव करते हैं। जब कैल्शियम आयन इन साइड मूव करते हैं तो यहाँ पे कुछ वेजाइकल्स पड़े होते हैं, उन वेजाइकल्स को यहाँ पे एक्सोसाइटोसिस से बाहर की तरफ लेकर आते हैं और ये ये जो ग्रेन्यूल्स एक्सोसाइटोसिस से बाहर इधर आते हैं, इस ये जो स्पेस होती है ना सेल मेम्ब्रेन ऑफ ओवम और जोना पेलुसीडा के दरमियान जो ये वाली स्पेस आपको नज़र आ रही है, ठीक है, जो ये वाली स्पेस होती है इसको हम पेरी वेंट्रिकुलर स्पेस बोलते हैं। तो जैसे ही ये ग्रेन्यूल्स पेरी वेंट्रिकुलर स्पेस के अंदर आते हैं तो जो सक्रीशन ये रिलीज़ करते हैं वो जोना पेलुसीडा को इस तरह से इनकवर कर लेती है, ठीक है। जो भी सक्रीशन इसकी रिलीज़ होती है जोना पेलुसीडा को इस तरह से इनकवर कर लेती है और जब ये इस पर एंटर हो जाता है तो इसने पूरी इनकवर कर लिया है तो दूसरे स्पर्म को पेनिट्रेट नहीं करने देती। तो ये रिएक्शन होता है जिसकी वजह से सिर्फ एक स्पर्म जो है फर्टिलाइज कर सकता है। और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं बता दी इसका रीज़न बता दी कि जैसे ही जोना पेलुसीडा को क्रॉस करता है कैल्शियम इनसाइड मूव करते हैं, वहाँ से ग्रेन्यूल्स पेरीवेंट्रिकुलर स्पेस में आ जाते हैं और वो इनकवर कर लेते हैं जोना पेलुसीडा को और नेक्स्ट स्पर्म को यहाँ पे आने नहीं देते। ठीक हो गया। हमने एक्रोसोमल रिएक्शन जो कि चैप्टर में काफ़ी आ गया लेकिन मैंने अभी बता दिया, तो एक्रोसोमल रिएक्शन को भी देख लिया और ये भी देख लिया कि सिर्फ एक ही स्पर्म क्यों फर्टिलाइज करता है। तो हम अपनी असल चीज़ की तरफ आते हैं जो हम देख रहे थे। तो इधर तक हमने अभी क्या देखा था, हमने इसके हेड के अंदर देख लिया था क्या कंपोनेंट और एक्रोसोम के हमने फंक्शन भी देख लिया, एक्रोसोमल रिएक्शंस भी हमने देख लिया। इसके बाद यहाँ पे हमारे पास नेक आ जाती है, ठीक है। इतने वाला जो इतना सा जो रीजन है इसको हम बोलते हैं नेक। यहाँ पे सेंटर में सेंट्रोसोम्स होते हैं और कुछ साइटोप्लाज्म होते हैं, ठीक है। सेंट्रोसोम्स में नजर आ रहे हैं और उसके साइड्स पे साइटोप्लाज्म है। उसके बाद हमारे पास ये आ जाती है टेल, ठीक है। इसके अलावा बॉडी भी यहाँ पे होती है, तो बॉडी के अंदर तकरीबन यही कंपोजिशन होती है जो नेक की होती है। उसके बाद हमारे पास आ जाती है टेल। टेल के अंदर क्या होता है, हमारे पास एक एक्सोनिम होता है, ठीक है। एक्सोनिम को यहाँ पे जो है जूम करके दिखाया हुआ है। एक्सोनिम के अंदर क्या होता है, इलेवन माइक्रोट्यूब्यूल होते हैं, ठीक है। दो तो ये ये हमारे पास बन जाते हैं हम नौ और इधर में दस और ग्यारह, ठीक है। हमारे पास इलेवन माइक्रोट्यूब्यूल्स का एक एक्सोनिम होता है। ये कंट्रक्टाइल यूनिट होता है जो कि स्पर्म को मूव कराता है, ठीक है। तो ये एक्सोनिम होता है यहाँ पे। उसके अलावा साइटोप्लाज्म होता है और कुछ माइटोकॉन्ड्रिया जो कि इस बॉडी के अंदर ज़्यादा होता है। अब माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पे क्यों है, क्योंकि अगर स्पर्म को मूव करना है तो उसके लिए एनर्जी चाहिए होगी, एटीपी चाहिए होगी, तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है यहाँ पे एटीपी प्रोवाइड करता है। तो ये चीज़ हमारे पास हो जाती है। हमने देख लिया किस तरह से स्पर्म सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से फिर यहाँ पे आए, फिर उनकी मैचुरेशन हुई एपिडिडमस के अंदर। और मैचुरेशन के अंदर कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं, एक तो कुछ हार्मोन जो कि मैंने आपको बताए थे, Testosteron, एस्ट्रा एस्ट्राडायोल होती हैं, और इसके अलावा कुछ दूसरे एंजाइम्स भी होते हैं, और न्यूट्रिशन जो कि हमें सेमिनल वेसिकल और प्रोस्टेट ग्लैंड से डिफरेंट चीज़ों से मिली थी, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं। उसके बाद स्टोरेज ऑफ स्पर्म की बात कर लेते हैं। तो स्टोरेज मेनली मैंने आपको बताई थी एपिडिडमस के अंदर होती थी और कुछ अमाउंट के अंदर हमारे पास वास डेफरेंस और एम्प्यूला के अंदर भी होती है। अगर हम लाइफ स्पैन की बात करें तो ये बात थोड़ी सी हमने पहले भी डिस्कस की थी कि मेल जेनिटल ट्रैक के अंदर इसकी लाइफ स्पैन ज़्यादा होता है, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है, हमें अल्कलाइन मीडियम ज़्यादा मिल रहा होता है, जबकि फ़ीमेल के अंदर क्योंकि उसका जेनिटल ट्रैक्ट जो है वो एसिडिक होता है, तो इस वजह से वहाँ पे इसका लाइफ स्पैन जो है सिर्फ वन टू टू डेज़ होता है, ठीक है, दो तीन तीन दिन तक से सर्वाइव कर सकते हैं। जबकि मेल के अंदर अगर हम देखें तो वहाँ पे वीक्स या मंथ्स तक भी इवन कर सकते हैं। और अगर हम उसको स्पर्म को माइनस हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर फ्रीज़ करें तो ये ज़्यादा टाइम के लिए भी मतलब कि बहुत ईयर्स के लिए भी तकरीबन रह सकते हैं। उसके बाद सीमन की बात करें तो सीमन जो है एक ऐसा फ्लूइड होता है, ठीक है, जो हमने सीमन कब बना था, पहले हमने देखा था कि किस तरह से वास डेफरेंस से जो है स्पर्म्स आए थे, उसके बाद सेमिनल वेसिकल की सिक्रीशन उसके अंदर ऐड हुई थी, प्रोस्टेट ग्लैंड की सिक्रीशन उसके अंदर ऐड हुई थी। तो ये जो एक चीज़ बन जाती है मिलकर हर चीज़, तो उसको हम बोलते हैं सीमन, ठीक है। और इसके पीएच जो है सेवन पॉइंट फाइव हमने देखी थी कि एवरेज पीएच सेवन पॉइंट फाइव है। इसकी अमाउंट अगर देखें तो टू टू फोर मिली लीटर जो होते हैं ना एजैकुलेशन के अंदर सिक्रीट होती हैं। और जो है ना इसके हर मिली लीटर के अंदर twenty to two hundred millions sperms होते हैं, ठीक है। टू टू फोर मिलियन इसकी सिक्रीट होती है और हर इसके अंदर हमारे पास हर मिलीलीटर के अंदर twenty to two hundred sperms होते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी भी इस तरह से मेंटेन की होती है कि जो हमने बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड या कॉपर ग्लैंड जिसको हमने बोला था वहाँ से म्यूकस सिक्रीट होता है। इसकी वजह से इसके अलावा यूरिथ्रल ग्लैंड से भी म्यूकस सिक्रीट होता है। और इसकी अपीयरेंस जो होती है मिल्की होती है क्योंकि प्रोस्टेट ग्लैंड ने अल्कलाइन सिक्रीशन इसके अंदर अपनी सिक्रीट की थी। और इसके कंपोजिशन के अंदर स्पर्म्स आ जाते हैं जो वास डेफरेंस से आए थे और सिक्रीशन आ जाती है सेमिनल वेसिकल की, प्रोस्टेट की, यूरिथ्रल ग्लैंड की और बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड की। तो हमारा सीमन भी कंप्लीट हो गया है यहाँ पर। इसके बाद जो है हम नेक्स्ट वीडियो स्टार्ट करते हैं।